गाइस इस complete Java course with notes में मैं आप लोगों को जावा स्टार्टिंग से लेके एंड तक बताऊंगा, चैप्टर वाइज नोट्स के साथ हम एक एक टॉपिक देखेंगे। उसी के साथ साथ ये कोर्स जो है वो एकदम बिगिनर फ्रेंडली होने वाला है। अगर आप लोग एक बिगिनर हैं, कभी आपने प्रोग्रामिंग नहीं भी करी है, तब भी ये कोर्स आप लोग स्टार्टिंग से लेके एंड तक जावा मास्टर करने के लिए देख सकते हो। इस जावा कोर्स में मैं आप लोगों को हर चैप्टर के नोट्स तो देता रहूंगा, साथ के साथ मैं आप लोगों को इसी वीडियो में एक अल्टीमेट ऐसी चीज दूंगा जो कि आपको जावा प्रोग्रामिंग करने में जिंदगी भर काम आएगी। तो बने रहो उस वीडियो में, आप लोगों को मैं वो चीज़ ज़रूर दूंगा आगे। लेकिन उससे पहले मैं फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट जावा को आप लोगों को इंस्टॉल करवाना चाहूँगा। ये कोर्स बिगिनर फ्रेंडली होने वाला है। बिना टाइम को वेस्ट किए कंप्यूटर के अंदर चलते हैं और वहां पर हम लोग देखते हैं कि किस तरह से जावा हम लोग इंस्टॉल करेंगे। सो गाइस, मैं आ चुका हूं अपने कंप्यूटर के अंदर और अब जावा को इंस्टॉल करने का टाइम आ गया है। जावा इंस्टॉल करेंगे हम लोग, JDK जावा की इंस्टॉल करेंगे, जावा डेवलपमेंट किट। उसी के साथ साथ हम लोग IntelliJ IDEA जो कि हम लोगों को कोड लिखने में फैसिलिटेट करेगा, हमारी जिंदगी जब हम कोड लिखेंगे तब आसान बनाएगा, वो हम लोग इंस्टॉल करेंगे।
JDK को डाउनलोड करने के लिए मैं अपने ब्राउज़र में नई टैब खोलूंगा और गूगल सर्च में JDK डाउनलोड लिखूंगा और जैसे मैं JDK डाउनलोड लिखूंगा मेरे पास oracle.com का ये पेज खुल जाएगा। आप लोगों को इस पेज को खोलना है और इस पेज को खोलने के बाद यहाँ पर JDK डाउनलोड का लिंक आपके पास आएगा, आप उस पर क्लिक करें। जैसे ही आप क्लिक करेंगे नीचे स्क्रॉल करिए, यहाँ पर आपको अपने प्लेटफॉर्म के लिए इंस्टॉलर मिल जाएगा। मैं यहाँ पर विंडोज़ x64 का इंस्टॉलेशन जो है वो करने वाला हूँ। मैंने यहाँ पर क्लिक किया, कह रहा है कि भाई मेरी जो टर्म्स एंड कंडीशन है उसको एक्सेप्ट करो डाउनलोड करने से पहले। आप करें एक्सेप्ट, डाउनलोड करें। अब ये पूछ रहा है यहाँ पर कि क्या ये सिक्योर्ड है। हाँ, मैंने इसको अलाउ कर दिया क्योंकि मैं ओरेकल की ऑफिशियल वेबसाइट पे हूँ, मुझे पता है कि ये जो सॉफ्टवेयर है ये बिल्कुल भी मुझे हार्म नहीं करने वाला है। जैसे ही आप इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर लेंगे, आप लोगों के डाउनलोड्स फोल्डर में ये सॉफ्टवेयर डाउनलोड हो जाएगा। आप इसको एग्जीक्यूट कर दीजिए। जैसे ही आप इसको एग्जीक्यूट करेंगे आपके पास इस तरह से विंडोज़ का इंस्टॉलर आ जाएगा। अगर आप लोग विंडोज़ में आप नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए, वापस से ये आप लोगों को एक बॉक्स दिखा रहा है जिसमें ये स्टेटस बता रहा है। तो इसने बिल्कुल भी ना के बराबर टाइम लिया इंस्टॉल होने में। ये कह रहा है कि भाई आपका जो जावा डेवलपमेंट किट है वो इंस्टॉल हो चुका है, आपको बस इसको किसी भी सिंपल सॉफ्टवेयर की तरह इंस्टॉल कर लेना है। क्लोज़ करें, मेरा JDK मेरे कंप्यूटर में इंस्टॉल हो चुका है। अब ये करने के बाद मैं डाउनलोड करने जा रहा हूँ एक IDE। देखो, जब हम जावा का प्रोग्राम चलाएंगे उसमें हमें मदद करेगा JDK, लेकिन इस JDK को ऑप्टिमली और एक बहुत ही इंटरैक्टिव वे में यूज़ करने के लिए मुझे एक IDE को डाउनलोड करना होगा। IDE stands for integrated development environment. आप लोग कोई भी IDE use कर सकते हैं अगर आप लोग एक्सपीरियंस्ड हैं तो, लेकिन अगर आप एक बिगिनर हैं तो मैं कहूँगा गूगल पर आप लोग टाइप कीजिए डाउनलोड IntelliJ IDEA. अब ये IntelliJ IDEA का क्या है, ये देखो यहाँ पर लिखा है IntelliJ IDEA एक प्रोफेशनल IDE है। आप इसका कम्युनिटी वर्जन डाउनलोड करना, मैं वापस से रिपीट करता हूँ, आप कम्युनिटी वर्जन डाउनलोड करना, आप अल्टीमेट डाउनलोड मत करना, क्योंकि इसका सिर्फ थर्टी डे ट्रायल है, उसके बाद ही चलना बंद हो जाएगा। हम जो काम इस वीडियो में, इनफैक्ट इस पूरे कोर्स में जो करने वाले हैं, वो हमारा कम्युनिटी से काम चल जाएगा। ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो गई है। मेरा इंटरनेट कनेक्शन थोड़ा सा तेज़ है, इसलिए आपको यहाँ पर थोड़ा सा तेज़ डाउनलोड होती हुई दिखेंगी चीज़ें, लेकिन अगर आप लोगों का इंटरनेट कनेक्शन स्लो है तो आप लोगों का शायद थोड़ा सा स्लो यहाँ पर डाउनलोडिंग होगी मेरी, लेकिन यार बहुत जल्दी से डाउनलोडिंग यहाँ पर हो जा रही है, तो मैं इसका वेट करूँगा डाउनलोड होने तक का, और जैसे ही डाउनलोड हो जाएगा इसको मैं इंस्टॉल करूँगा। अब आपकी जो जावा डेवलपमेंट किट है वो मोस्ट ऑफ द काम आपका करेगी, जो भी आप जावा डेवलपमेंट में लगाएंगे, लेकिन ये जो IDE है इसकी सहायता से आप क्या जो जावा डेवलपमेंट का काम है वो बहुत ज़्यादा आसान होने वाला है। ठीक है, विद that said इसको इंस्टॉल करते हैं। इस ई एक्स ई को मैं खोल लेता हूँ और ये ई एक्स ई मेरी खुल रही है। जैसे ही मैंने इस ई एक्स ई को खोला और बिना कुछ छेड़े मैं नेक्स्ट पे वापस से क्लिक करूँगा। नेक्स्ट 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 आपको करते जाना है बिना किसी चीज़ को छेड़े। बस ये add launchers D I R to path पे आप लोग ज़रूर क्लिक कर देना, क्योंकि आप अगर ऐसा करोगे तो आपकी फ्यूचर में जो हम डेवलपमेंट करने वाले हैं उसमें आसानी होगी। बस ये आप चेक करना मत भूलना। और नेक्स्ट में क्लिक करने के बाद इंस्टॉल पे आप लोग क्लिक कर दें, और आप जैसे इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे ये थोड़ा सा टाइम लेगा इंस्टॉल होने में। मैं जितनी देर में ये इंस्टॉल हो रहा है बाकी चीज़ों के बारे में बात करता हूँ। मैं यहाँ पर आप लोगों को वो नोट्स दिखाना चाहता हूँ जो कि मैंने आप लोगों के लिए बनाए हैं और जिनकी सहायता से हम लोग पूरा ये कोर्स आगे बढ़ाएंगे। जब आप लोग जावा की प्रोग्रामिंग करोगे तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि आप लोग भूल जाओगे। तो मैंने एक बहुत ही अल्टीमेट चीज़ भी आप लोगों के लिए तैयार करके रखी हुई है जो कि मैं अभी आप लोगों को थोड़ी देर में दिखाने वाला हूँ। थोड़ी सी जावा की बात उससे पहले कर लेते हैं। जावा को 1991 में सन माइक्रोसिस्टम्स ने बनाया था और जेम्स गोसलिन जो कि वन ऑफ द फाउंडर्स थे जावा के, उन्होंने इसको इनिशियली ओक बोला था। इन्होंने इसको ओक बोला था और इस लैंग्वेज का गोल था एक सिंपल, पोर्टेबल और रिलायबल लैंग्वेज बनाना जो कि सी और सी प्लस प्लस पर आधारित थी। लेकिन कुछ ऐसे फीचर्स सी और सी प्लस प्लस से इन लोगों ने हटा दिए थे जो कि लोगों को, डेवलपर्स को परेशान करते थे। इन्होंने एक डेवलपर्स के लिए अच्छा एक्सपीरियंस बनाने का गोल रखते हुए इस लैंग्वेज के डेवलपमेंट को स्टार्ट किया। ये पहली एप्लीकेशन लैंग्वेज थी वर्ल्ड वाइड वेब की, जो कि जावा लैंग्वेज के लिए एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है। अब जावा का प्रोग्राम किस तरह से काम करता है ये हम लोग देखेंगे, लेकिन उससे भी पहले मैं आप लोगों को वो नोट्स दिखाना चाहता हूँ जो कि इस कोर्स के लिए मैंने आप लोगों के लिए बनाए हैं। आप लोगों को वो नोट्स मिल जाएंगे। तो हम अभी चलेंगे अपने कंप्यूटर के अंदर और उन नोट्स को देख लेंगे। सो गाइस, सबसे पहले तो यहाँ पर मैंने नोट्स बना रखे हैं आप लोगों के लिए चैप्टर वाइज, ताकि आप लोग कोई भी चीज़ सीख रहे हैं तो आप नोट्स साथ में लेकर जाएं। आप नोट्स साथ में लेकर जाओगे तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा आपका इसमें ये होने वाला है कि आप लोगों के पास रिविजन के लिए एक बहुत ही अल्टीमेट चीज़ होगी जो कि जावा कोर्स के नोट्स होंगे।
एक और चीज़ जो मैंने इस कोर्स के साथ आप लोगों को देनी है वो है Ultimate Java की चीट शीट, जो कि मैंने आप लोगों के लिए बनाई है। अब अगेन अभी इसको आप लोग मत देखना, इसको बिल्कुल भी मत देखना, ये है तब आप लोगों के लिए यूज़फुल जब आपका एक दिन बाद इंटरव्यू है, मान लो एक दिन बाद एग्ज़ाम है। ये सारे पॉइंट्स मैंने एक जगह लिख दिए हैं java के, ताकि आप लोग एकदम से इसको देखकर चीज़ों को रिकॉल कर पाएँ, ठीक है। ये बिल्कुल भी कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो कि आपको पढ़ने के बाद java सिखा देगी, लेकिन आप समझ ही गए होंगे कि ये एक ऐसी चीज़ है जो कि आप प्रिंट आउट निकलवा के अपनी टेबल पर, वॉल पर, कहीं पर भी चिपका सकते हैं ताकि आप क्विक रेफरेंस के लिए इसको देख लें। तो मेरा यहाँ पर गोल ये है कि मैं अच्छे से अच्छा कोर्स आप लोगों के लिए अच्छे से अच्छा एक्सपीरियंस लेकर आऊँ, ताकि java सीखना आप लोगों के लिए बिल्कुल एक बहुत ही आसान चीज़ हो जाए। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो यार इस वीडियो को ज़रूर लाइक करना है, और उसी के साथ साथ ये जो नोट्स हैं इनकी कॉपी अपने लिए ज़रूर डाउनलोड कर लेना, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। मैं बात करना चाहूँगा java की, एक object oriented programming language Sun Microsystem से बनाई यूएस में 1991 में। ओक कहा था जेम्स गोसलिन ने इसको सबसे पहले, जो कि one of the inventors of Java थे। इन्होंने यहाँ पर java को एक प्योरली ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज के तौर पे बनाया, जिसका मतलब ये है कि आपको अगर java में कोई कोड लिखना है तो आपको ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग ही करनी पड़ेगी, जिसको ऊप्स भी बोलते हैं। प्रोसीजरल ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग आप लोग वहाँ पर नहीं कर सकते, जिसको पॉप बोलते हैं। सी प्लस प्लस एक ऐसी लैंग्वेज है जिसमें आप पॉप भी कर सकते हो, ऊप्स भी कर सकते हो, आपकी जो मर्जी है वो कर सकते हो, दोनों भी कर सकते हो। फ्यूचर में अपने पॉप वाले प्रोग्राम को ऊप्स वाले प्रोग्राम में कन्वर्ट कर सकते हो। तो सी प्लस प्लस में ये चीज़ होती है, java में ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग ही होती है, आपको क्लासेस बनाकर ही काम करना होगा। और यहाँ पर java किस तरह से काम करता है, ये एक बहुत बड़ा पूछे जाने वाला सवाल है, जो कि यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूँ पहले ही। java एक कंपाइल्ड लैंग्वेज है या इंटरप्रेटेड लैंग्वेज है, ये काफ़ी लोगों से और काफ़ी जगह जगह पूछे जाने वाला सवाल है। तो java एक कंपाइल्ड लैंग्वेज भी है, इंटरप्रेटेड लैंग्वेज भी है। कंपाइल्ड लैंग्वेज इसलिए है क्योंकि जो java का Source Code आप लोग लिखने वाले हो वो सबसे पहले java के बाइट कोड में कंपाइल होता है। एक बार ये java के बाइट कोड में कंपाइल हो जाता है, फिर ये इंटरप्रेट होता है एक मशीन कोड में। तो यहाँ पर कंपाइलेशन की प्रोसेस होती है, यहाँ पर इंटरप्रेट होता है ये कोड मशीन कोड में। तो यहाँ पर java कंपाइल्ड लैंग्वेज भी है, इंटरप्रेटेड लैंग्वेज भी है। अगर आप एक बिगिनर हैं, ज़्यादा आपको नहीं मालूम, ये चीज़ें आपको सेंस बनाएंगी जब हम थोड़ी सी प्रोग्रामिंग कर लेंगे तो, ठीक है। लेकिन just for knowing sake, just for knowledge sake ये चीज़ मैंने आप लोगों के लिए बना दी है, ठीक है। java का इंस्टॉलेशन हमने कर लिया। ये दो पॉइंट्स मैंने नोट्स में इसलिए इंक्लूड किए हैं कि फ्यूचर में कभी आप एक दो साल के बाद भी अगर java करना चाहते हो और आप थोड़ा सा आपके निकल गया दिमाग से, तो आप इन नोट्स को देखकर एकदम रिकॉल कर पाओ कि यार इंस्टॉल JDK मैंने लिखा था गूगल पर दो साल पहले और java इंस्टॉल कर लिया था, IntelliJ IDEA install कर लिया था। तो ये दो पॉइंट्स मैंने यहाँ पर आप लोगों के इंक्लूड कर दिए हैं। JDK क्या है, JRE क्या है, एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, और मैं आप लोगों के लिए आंसर करता हूँ।
JDK क्या है? JDK stands for Java development kit. Developers के द्वारा इस्तेमाल की जाने वाली किट ताकि वो जावा के प्रोग्राम्स को अच्छे से बना सकें। तो यह है collection of tools use for developing and running Java programs. Java run time environment क्या है? जावा रन टाइम एनवायरनमेंट किसी भी जावा एप्लीकेशन को रन करने के लिए चाहिए होता है, ठीक है। तो helps in executing programs developed in Java. तो ये हमारा जावा का एक बहुत ही अच्छा सा इंट्रोडक्शन था। मैंने काफ़ी चीज़ें प्लान करी हैं फ्यूचर में, ये चीट शीट आप लोगों के बहुत काम आने वाली है। सबका डाउनलोड दे दूंगा नीचे, आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अपनी नोट्स की कॉपी डाउनलोड करना, इसकी कॉपी भी अपनी डाउनलोड करना, और फ्यूचर में जो मैं नोट्स देने वाला हूँ वो भी डाउनलोड करना, और वीडियो में जो Source Code लिखाऊंगा सब कुछ आपको देता रहूँगा। उसी के साथ साथ रेगुलरली मैं आप लोगों को ये वीडियोस अपलोड करके ये कोर्स एकदम एंड तक लेके जाऊंगा, ताकि आपको बिल्कुल भी कोई प्रॉब्लम ना हो जावा सीखने में। I hope कि आप लोगों को ये चीज़ बिल्कुल अच्छे से समझ में आ चुकी है। अब हम लोग चलेंगे अपने IntelliJ IDEA की तरफ और हम लोग अपने जावा का पहला प्रोग्राम लिखेंगे। तो आप लोग अपने डेस्कटॉप से या फिर आप यहाँ क्लिक करके टाइप here to search पर क्लिक करके अपने ये IntelliJ IDEA को खोल लीजिए। जब आप पहली बार इसको खोलेंगे तो लिख कर आएगा I confirm that I have read. ये आप इसको चेक करके कंटिन्यू पे क्लिक करें। सो, जब आप IntelliJ IDEA को पहली बार खोलते हो तो कुछ ऐसी स्क्रीन आप लोगों को दिखाई देती है। आप लोगों को न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करना है ताकि आप लोग एक नया प्रोजेक्ट बना सको। न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करने के बाद आप लोगों को कुछ इस तरह की स्क्रीन दिखेगी। तो सबसे पहले यहाँ पर प्रोजेक्ट एस डी के आपका ऑलरेडी ऑटोमेटिकली यहाँ पर 14 लिखा रहेगा। In some of the very rare cases अगर आप विंडोज़ 7 और वो सब यूज़ कर रहे हो, जो कि मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करता हूँ, कभी-कभी आप लोग का ये सिलेक्टेड नहीं होता है और आप लोग को ऐड जे डी के करना पड़ता है। बट अगर आप लोग विंडोज़ 10 पर हो, आपका कंप्यूटर ठीक ठाक है, चार जी बी रैम भी चलेगा, सब कुछ आपका ठीक ठाक कंप्यूटर है, आपका 20-25 साल पुराना वाला कंप्यूटर नहीं है, तो आपका काम अच्छी तरह से हो जाएगा। 14 यहाँ पर सेलेक्ट कर दिया है मैंने। नेक्स्ट पर आप लोग क्लिक करें और उसके बाद यहाँ पर क्रिएट प्रोजेक्ट फ्रॉम टेम्पलेट को चेक करके कमांड लाइन ऐप यहाँ पर हम लोग बनाने वाले हैं। अब देखो, कमांड लाइन ऐप एक बहुत ही बोरिंग सी एप्लीकेशन होती है जिसमें बेयर मिनिमम कोड लिखकर हम लोग कुछ करवाते हैं। हम इंटरेस्टेड हैं जी you I applications में, but for simple learning purpose हम सबसे पहले कमांड लाइन एप्लीकेशन बनाएंगे ताकि हम लोग सीख जाएं जावा को। जावा को एक बार हम अच्छी तरह से सीख गए उसके बाद हम एडवांस्ड ऐप्स बनाएंगे। तो एक बार हमको लॉजिक बनाना समझ में आ गया, चीज़ें किस तरह से काम करती हैं समझ में आ गई जावा में, फिर हम लोग जावा की और भी कैपेबिलिटीज़ को एक्सप्लोर कर सकेंगे। बट एट this point अगर आप एक बिगिनर हैं या जावा आपको अच्छी तरह से नहीं आता है, तब आप कमांड लाइन ऐप सेलेक्ट करके नेक्स्ट पर क्लिक करें और उसके बाद अपने प्रोजेक्ट को एक नाम दे दें। अपने प्रोजेक्ट को यहाँ पर मैं नाम दे दूंगा फर्स्ट Java प्रोग्राम, मैंने ये मेरा first Java program CodeWithHarry को मैं सी डब्ल्यू एच लिख दूंगा शॉर्ट में। First Java program CodeWithHarry यहाँ पर मैंने शॉर्ट में लिख दिया है। आप लोग कुछ और भी नाम दे सकते हो, मैंने ये दिया है। आप लोग अगर एकदम कंसिस्टेंट रहना चाहते हो सेम नाम दे दो आप लोग, ताकि हम दोनों की चीज़ें एकदम सेम रहें जैसे जैसे हम लोग करते जा रहे हैं काम। और एक बार आपको आ जाता है Java, फिर तो यार नाम भी बदलना, आप सब कुछ बदलना यार। फिनिश पर क्लिक करो और फिनिश पर आप जैसे क्लिक करोगे तो आपको इस तरह का एक कोड यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो ये हमारा IntelliJ IDEA का इस तरह से हमारी स्क्रीन आती है। अब यहाँ पर देखो, अगर आप विंडोज़ पे हो तो ये मुझसे कह रहा है कि यार विंडोज़ डिफेंडर आपका परफॉर्मेंस को इम्पैक्ट कर सकता है, तो आप एक्सक्लूड डायरेक्टरीज पर क्लिक करोगे और कॉन्फ़िगर ऑटोमेटिकली पर क्लिक करके इसको एक्सेस दे दोगे तो ये आपके विंडोज़ डिफेंडर के कॉन्फ़िगरेशन को अपने हिसाब से अपडेट कर देगा, जो भी इसको पसंद है उसके हिसाब से ये कर देगा ताकि ये अच्छे से चल पाए। तो मैंने इसको अलाउ कर दिया है because I trust IntelliJ IDEA, मुझे पता है कोई ऐसा नेस्टी काम करने वाले नहीं है मेरे कंप्यूटर में, सो मैंने इसको इस तरह से एक्सेस दिया। अब हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, फाइल में जाएंगे, सेटिंग्स में जाएंगे। आप लोग अगर पहली बार IntelliJ IDEA या फिर फॉर एनी IDE अगर आप एक बिगिनर हैं, कभी भी आपने नहीं खोली कोई IDE, तब आप लोग बिल्कुल भी परेशान मत हो। आपको सब चीज़ें इसकी नहीं सीखना है, ना ही आपको कोई चीज़ याद रखनी है। मुझे खुद नहीं पता इनमें क्या क्या है इनके अंदर, तो याद रखने वाली कोई चीज़ नहीं है। बस मुझे इतना पता था, to be very honest, file के अंदर सेटिंग्स होती है तो मैं सेटिंग्स यहाँ पर पुल कर ली। अब यहाँ पर कई चीज़ें होती हैं, आप थीम चेंज कर सकते हो, लाइट थीम, डार्क थीम लगा सकते हो। आप अपनी चॉइस का थीम ले लो, मैं मुझे डार्क थीम पसंद है, मैंने डार्क लगाया। हो सकता है आपको लाइट थीम पसंद हो जिसमें कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, आप लाइट थीम भी यूज़ कर सकते हो। कस्टम फॉन्ट अगर आपको चूज़ करना है, कोई भी ऐसा फॉन्ट जो कि आप कस्टम यूज़ करना चाहते हो, फॉन्ट का साइज़ बढ़ाना चाहते हो, तो ये सारे काम आप यहाँ से कर सकते हो। फॉन्ट का साइज़ अगर मैं मान लो 22 करना चाहता हूँ, अप्लाई पे क्लिक करूँगा तो फॉन्ट का साइज़ देखो थोड़ा बढ़ गया, ठीक है, लेकिन थोड़ा ज़्यादा मैंने बढ़ा दिया है तो I think बहुत ज़्यादा बढ़ गया यार फॉन्ट साइज़। तो फॉन्ट साइज़ यार थोड़ा छोटा करना पड़ेगा, बाईस is too much, eighteen कर लेते हैं, एटीन शुड बी फाइन। और यहाँ पर देखो थोड़ा डिज़ाइन बन के आ गया, बट मैं यहाँ पर थोड़ा सा नॉर्मली रखूँगा अपने इसको सी ओ सी गोई यू आई करके, ये जो फॉन्ट है इसको यूज़ करता हूँ ताकि चीज़ें ठीक ठाक दिखें, ज़्यादा फैंसी भी ना दिखें, ठीक है। आपको जो मर्जी है आप इसको यूज़ कर सकते हैं, जो भी फॉन्ट आपको यूज़ करना है आप यूज़ कर सकते हैं। अब आप लोग यहाँ पर जैसे एडिटर पे क्लिक करेंगे और उसके बाद जनरल पे क्लिक करेंगे, एडिटर के बाद जनरल पे क्लिक करना, एडिटर जनरल, वहाँ पर एक ऑप्शन होगा change font size with control plus mouse wheel. ये ऑप्शन मुझे बहुत अच्छा लगता है क्योंकि इसको अप्लाई करने के बाद और ओके करने के बाद मैं कंट्रोल और माउस व्हील से अपने फॉन्ट को चेंज कर सकता हूँ। तो कभी मुझे जूम आउट करना है तो मैं ऐसे कर सकता हूँ, कंट्रोल दबाकर और जूम इन करके और जूम आउट करके मैं यहाँ पर आराम से काम कर सकता हूँ। और मुझे ये बहुत अच्छा लगता है ये फीचर, इसलिए मैं इसको इनेबल ही रखता हूँ। अब आपको अपना पहला Java का कोड लिखना है यहाँ पर, तो आप लोग यहाँ पर क्या करो कि सिंपल से मुझे फॉलो करो। आप लिखो यहाँ पर system dot out dot print L N और उसके बाद यहाँ पर लिख दो हेलो वर्ड, ठीक है, और हम हेलो वर्ल्ड ही लिखेंगे। और यहाँ पर आप आ, सिर्फ हेलो वर्ल्ड लिखो इस तरह से, कुछ और नहीं लिखना है आपको, सिर्फ हेलो वर्ल्ड लिखना है। हेलो वर्ल्ड जैसे मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है अभी। System dot out dot print L N एक फंक्शन है प्रिंट एल एन जो कि आपको मदद कर रहा है, जो भी आप उसके अंदर डालते हो उसको प्रिंट कर देता है। सिंपल से आप अभी इसको ऐसे समझो, ज़्यादा हमें सोचना नहीं है क्या फंक्शन होता है, क्या वेरिएबल होता है, क्या स्ट्रिंग होती है, ज़्यादा अभी हमें नहीं सोचना है। हमें अभी अपने प्रोग्राम को चलता हुआ देखना है और थोड़ा सा उससे कॉन्फिडेंस प्राप्त करना है, वही मैं यहाँ पर अभी करवाना चाहता हूँ आपको। तो आप यहाँ पर इस पर क्लिक करो रन मेन पर, ऊपर आपको दिख रहा है यहाँ पर टॉप राइट पर रन मेन, इस पर आप क्लिक कर दो। इस पर आप जैसे ही क्लिक करोगे आपका ये प्रोग्राम जो है वो रन हो जाएगा। मैंने इस पर क्लिक किया, ये आपकी जो JDK है उसको यूज़ करेगा अपने आप, जो भी इसको कमांड लाइन ऑपरेशंस करना है सब ऑटोमेटिकली करके इस प्रोग्राम का आउटपुट आपके सामने प्रस्तुत कर देगा। तो देखो इसने हेलो वर्ल्ड यहाँ पर मेरे सामने प्रस्तुत कर दिया है। तो ये यहाँ पर जो भी मैं करूँगा उसका आउटपुट मुझे यहाँ नीचे दिख रहा है हेलो वर्ल्ड, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। एंड कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपने अपना पहला जावा प्रोग्राम बना लिया है। तो आप लोगों को कॉन्ग्रेचुलेशंस, और आप नीचे कमेंट में सब लोग कॉन्ग्रेचुलेशंस जल्दी से लिख दो। मुझे पता है बहुत कम लोग लिखने वाले हैं, लेकिन जितने भी लोग लिखेंगे यार दिल से थैंक यू उन लोगों को, और उसी के साथ साथ मैं दिल ज़रूर दूंगा आप लोगों को, ठीक है। So guys that was it about this video. ये मैंने अभी आप लोगों को जावा का सिर्फ इंट्रोडक्शन दिया है। So guys at this point आप लोगों को इमीडिएटली एक एक्शन लेना है कि जल्दी से अगर आप लोग कंप्यूटर में देख रहे हो तो मैंने डिस्क्रिप्शन में जावा की जो playlist है उसका लिंक दिया हुआ है। जैसे मैंने playlist बना रखी है बाकी चीज़ों की, आप लोगों के लिए मैं जावा की playlist भी बनाऊंगा जिसमें अभी सिर्फ एक वीडियो होगा, लेकिन फ्यूचर में उसमें बहुत सारे मैं वीडियोस डालने वाला हूँ, तो उस playlist को ज़रूर एक्सेस कर लेना, ठीक है। अगर आप कंप्यूटर में देख रहे हो तो अभी के अभी आप वीडियो मत देखो, नीचे डिस्क्रिप्शन से ले लो उस playlist को, और उस playlist को नई टैब में खोल के यहाँ क्लिक करके बुकमार्क कर लो और यहाँ क्लिक करके सेव कर लो। आपके पास वो playlist रहेगी, खोएगा नहीं ये कोर्स, ये चैनल नहीं खोएगा। इसलिए मैं कह रहा हूँ आप लोग आराम से इसको बुकमार्क करके सेव करके किसी भी तरह से रख लो, ताकि आप लोग फ्यूचर के जो वीडियोस में डालने वाला हूँ और नोट्स अपलोड करने वाला हूँ वो सब आप लोगों को मिल जाए। काम चालू है, मैंने आप लोगों के लिए अभी ये नोट्स बनाए हैं और ये अल्टीमेट चीट शीट बनाई है। इसको अभी मत पढ़ना, आई रिपीट, इसको अभी मत पढ़ना, बस डाउनलोड करके रख लेना अपने पास। ये आप लोगों को काम आएगी फ्यूचर में जब आपका जावा कंप्लीट हो जाएगा। अभी के लिए सिर्फ आपको इसको डाउनलोड करके रख लेना है और इसमें जो पॉइंट्स हैं वो बहुत काम के हैं, इसको सेव करके रख लो। सो आई होप कि आप लोगों को ये जावा कोर्स पसंद आया है। मैंने नीचे आप लोगों को जावा की playlist का लिंक दिया है, अगर आप लोग उस playlist को शेयर कर दोगे तो that would mean a lot to me. आप लोग अगर उसको Instagram वगैरह पे शेयर करते हो तो मुझे टैग करना मत भूलना, स्क्रीनशॉट लेके Instagram पे शेयर करोगे तो मुझे टैग ज़रूर करना ताकि मैं आपकी स्टोरी को वापस से पोस्ट कर पाऊँ। मैं आपकी स्टोरी को डेफिनेटली पोस्ट करूँगा, जितने भी लोग मुझे टैग करते हैं मैं सबकी स्टोरी को वापस से पोस्ट करता हूँ। सो आई होप कि आप लोग को ये वीडियो पसंद आया हो। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही गाइस, नोट्स को डाउनलोड कर लेना। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.